गाजिपूर लेंडफिल साइट उसके बाद भलश्वा लेंडफिल साइट पर आग लगने की घटना सामने आई है हालांकि इस में दिलिके पर्याण मंतरी गोपाल राये ने रिपोर्ट सामने रखने की बात की है कहा गया है कि इसकी पूरी जाँच की जाए उसकी जाँच के सामने रखी जाए कि आखिर यह आग क्यों लगी है हमार साथ बाचीत के लिए खुद गोपाल राइजी है सर एक के बाद एक लैंट्फिल साइट पर आग लग रही है हाली गर्मियों का वक्त है और यह कहा जाता ह में आग लगी है इसकी ग्राउंड क्या वज़ा है इसके लिए हमने जाँच के आदेश दिये हैं 24 गंटे में रिपोर्ट सौंपी जाएगी रिपोर्ट आने पर हम डिटेल जो है इस पर प्लान करेंगे लेकिन एक बात दिख रही है कि आग कूडे के पहाड़ों में लग अजय सकती है और कूडे के पहाड 15 साल में आखिर बने क्यों भारती जनता पार्टी 15 साल से इंप सीडी में सरकार चलाई रही है इतना भ्रष्ट आचार इतना व्रश्टा अचार जिसकी यह निसानी बन गये कूडे के पहाड़ अगर सही समय पर सही प्लानिंग बनता तो नहीं बनते पहाड़ नहीं बनते हैं नहीं बनती है तो इस तरह से जो बार-बार आग लग रही है यह प्राइमरी रिपोर्ट पर दिख रहा है साह है करने जिससे दिल्ली किरण ऑब हम पिछले दिनों एक्सपट की भी मींटिंग की थी इसका उपय क्या हो सकता है तो अभी इसकी रिपोर्ट का हम इंतजार कर रहे हैं और उसके साथ-साथ जैसे मुंबई में वहां पर गैस सकिंग सिस्टम लगाया गया है जिससे कि इन गैस को सक करके और कंट्रोल बे में वर्निंग की जाए जिससे कि इस आगों से बचा जा सके उसके लिए भी डा लगना क्या लगता कि इस बार कुछ बड़ी कारवाई आप करने जा रहे हैं गर कुछ एक बार रिपोर्ट आ जाए रिपोर्ट के आधार के बात फिर निड़े लेंगे आप दिल्ली के संयोजग भी है आम आधी पार्टी के सर्ट एम सीडी लगातार एक सर्वे करा रही है जाते जाते भी वस्वली करना है मुझे लगता है कि यह दिल्ली के दुर्भाग के पूर्ण है जिस पार्टी को लोग बिदाई करना चाहा रहे थे किंद्र सरकार्ट ने जो है वो एकिकरण के नाम पर चुनाव टाले और अब इस समय का सदुपियोग करने की जगा ठीक है उसका दुर्पियोग करके पूरे दिल्ली के अंदर दहसत फैलाए जा रहा है अगर 15 साल बुल्डोजर चला होता तो अतिक्रमन नहीं होता पहले पैसा खाए अतिक्रमन कराने के लिए और बुल्डोजर का डर दिखा करके फिर पैसा खाने का वियान चल रहा है इसको पंदरह साल से तो में वह बैठे थे तो अभी क्यों याद आ रही है कि जब आदमी के पास कोई चारा नहीं होता है तो वह उखला आर्ट में कुछ उलल जलूल काम करते हैं मुझे लगता है कि भाजपा को खुद नहीं पता है कि अब में सीडी चुना जुतने के लिए हम क् कर रहे हैं तो कब हो क्या कर रहे हैं क्या कर रहे हैं उनको समझ में नहीं आ रहा है कि दिल्ली सरकार को उसमें क्या दिक्कत है हमने तो नहीं कहा कि हमें दिक्कत है 15 साल से क्यों नहीं बदला उन्होंने 15 साल से उन्होंने क्यों नहीं बदला ये काम 15 साल से सो रहे थे उनको को लगता है कि साहट इस से इस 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 काम करने से हमारे पक्च Givens में लोगым आ जाए दिली कि लोगों ने कंद्रह साल मौका उनको दिया कि अकूर्च्मिंड हटाने का भी दिया मौका नाम बदलने का भी मौका दिया इन पहाडों को हटाने का भी मौका दिया सब कुछ तो पंदरा साल बहुत होते हैं अब जब आपको सारा मौका दिया और आपके प्रडाम क्या है पहाड प्रष्टाचार गंदगी यह तो पहचान है कि अब आप ऐघल्गें देखो दिली की लोग को सफाइं सेंधे मुध्य तो अब असफंटा में घर रहे हैं मुझे लगता है की दिली गौग ईंतिजार कर रहे हैं आज तो चुनाऊ तो आप कराऊ गई और जब घञए को तो गोपाल रहा है साब तोर पर ये कह रहे हैं कि हार का डर सता रहा है और यही वज़ा है कि इस तरह की राजनीती जो है वो बीजेपी कर रही है कैमरम बेद प्रकाश पांट के साथ दीपक सिंग रावत एबीपी न्यूज दिली